हेलो फ्रेंड्स मैं नीरे सर्मा स्वागत करता हूँ आपका सीविल हाउस डिजाइन में अगर आप इस चैनल पर नहें ते चैनल के जो सब्सक्राइब कीजिए यह वीडियो लेंड मेजर में सीरीज का थर्ड पार्ट है इसमें हम जानेंगे जमीन मापन इकाय के बीच में सं मंद जिसमें सबसे पहले हम बात करते हैं एक इंच बराबर होता है दो दसमलों पांच चार सेंटीमीटर और एक फिट में होता है हमारा बारा इंच तो इस तरह से हो जाता है हमारा एक फिट में 30.48 सेंटीमीटर आगे बात करते हैं गज और फिट में रिलेशन तो एक गज जो कि होता है याड तो एक गज में होता है हमारा 3 feet जो कि हो जाता है 91.44 cm आगे बात करते हैं मीटर और feet में relation तो एक मीटर में होता है हमारा 100 cm और एक feet में होता है हमारा 30.48 cm तो एक मीटर में हो जाता है 100 को डिवाइड करेंगे 30.48 से तो हमारा जाता है 30.28 जो कि ले लेते हैं 3.3 फिट यानि कि 1 मिटर में 3.3 फिट होते हैं आगे बात करते हैं गज की तो हमें पता है कि 1 गज में होता है 3 फिट तो हम 3.3 को 3 से डिवाइड करते हैं तो हमारा आजाता है 1.1 गज यानि की एक मीटर में 1.1 गज या यार्ड होता है आगे बाद करते हैं हम chain की तो जो chain हम यूज करते हैं उसे हम गंटर chain कहते हैं या सर्वेर chain कहते हैं इसमें एक chain में होता है 100 कडि 1 कडि की लंबाई होती है 7.92 इंच और इस तरह से एक चेन होता है हमारा 100 कड़ी तो टोटल लंबा हो जाती है 66 फिट और क्योंकि एक गज में होता हमारा 3 फिट तो 3 से डिवाइड करते हैं तो आजाता है हमारा 22 गज यानि कि याड आगे बात करते हैं फ्लांग की जो की आठ फिलांग के बराबर हो जाता है हमें पता है कि एक चेन में होता है 22 गज तो 80 चेन में हो जाएगा 1760 गज अब एक गज में होता है 91.44 सेंटिमेटर तो सेंटिमेटर में क्या हो जाएगा 1760 गुणा 91.44 जो क्यों हो जाता है हमारा एक लाग 60934.4 cm जिसको हम ले सकते हैं 1.6 km यानि कि एक मील में 1.6 km हो जाता है तो इस तरह से जमीन मापन निकाए के बीच में आपस में संबन निकल गयाते हैं तो उमीद करता हूं ये वीडियो आपको पस्चन आया होगा ऐसे और वीडियो देखने के लिए चैनल के चैनल क प्रोचीं.